Hello and welcome friends, this is am pachouri and you are watching Masters in Ethical Hacking YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन इंफॉर्मेशन जिसका शायद आप काफी टाइम से इंतजार कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने टाइटल में देखा, लाइक टू स्टेप ऑथेंटिकेशन को हैक किया जा सकता है। बिल्कुल फ्रेंड्स, आज हम इसी चीज के बारे में डिस्कस करेंगे और आज हम जानेंगे टू स्टेप ऑथेंटिकेशन होता क्या है। टू स्टेप के अलावा आज मैं आपको बताने वाला हूं मल्टी फैक्टर ऑथेंटिकेशन यानी कि मल्टी स्टेप ऑथेंटिकेशन के बारे में भी, और इन सब के साथ साथ आज हम जानेंगे इस हफ्ते की जो लकी विनर्स हैं उनके बारे में। फ्रेंड्स, इन सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि टू स्टेप ऑथेंटिकेशन कब, किसने, कैसे हैक किया, उसके लिए कौन से टूल का इस्तेमाल किया गया है और बहुत सारी चीजें। तो अभी तक अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की latest इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, हम जानेंगे टू स्टेप ऑथेंटिकेशन। तो फ्रेंड्स, आज से काफी टाइम पहले अगर किसी भी हैकर को या आपके फ्रेंड सर्किल में किसी को आपके आईडी और पासवर्ड पता चल जाए तो वो आपकी आईडी को एक्सेस कर सकते हैं, उसकी पूरी इंफॉर्मेशन को वो चुरा सकते हैं। ये बहुत आसान था जब तक कि टू स्टेप ऑथेंटिकेशन या फिर 2factor authentication नहीं आया था। टू स्टेप वेरिफिकेशन कहिए या फिर 2factor authentication कहिए, ये दोनों एक ही चीजें होती हैं। तो फ्रेंड्स, टू स्टेप ऑथेंटिकेशन का मतलब ये हुआ कि आपके आईडी और डेटा को सिक्योर करने के लिए एक नई तरह की लेयर उसके साथ जुड़ गई, यानी कि आईडी और पासवर्ड के साथ साथ अब एक हैकर को आपके फोन नंबर या एक ऐसी ईमेल आईडी की जरूरत होगी जो कि आपने ऑथेंटिकेशन के रूप में डाल रखी है। तो फ्रेंड्स, काफी सारे लोग जानते होंगे जिन्होंने 2factor authentication activate किया हुआ है, तो जब आप अपने आईडी और पासवर्ड एंटर कर देते हैं उसके बाद भी उन्हें जरूरत होती है एक कोड की जो कि आपके फोन नंबर पे आएगा, जो आपने रजिस्टर्ड किया हुआ है अपनी आईडी के साथ, और उस फोन नंबर पे जो वो कोड आया है उस कोड को डालने के बाद ही आप अपनी आईडी को एक्सेस कर पाएंगे। अदरवाइज आपके आईडी और पासवर्ड अगर किसी को पता है तो without code, without two factor authentication के एक्सेस किए बगैर वो उस काम को नहीं कर सकता। तो ये सिक्योरिटी बढ़ गई। That means friends, हाल ही में, मैं ज्यादा पुरानी बात नहीं कर रहा हूँ, विद इन 2 और 3 डेज पहले की बात है, दुनिया के सबसे बड़े हैकर्स कहे जाने वाले, या फिर मैं कहूँ बहुत सारे लोग उन्हें फादर ऑफ हैकर के नाम से भी जानते हैं, केविन मिटनिक, उन्होंने एक पब्लिक डेमोन्स्ट्रेशन के जरिए इस बात को प्रूव कर दिया कि 2factor authentication safe नहीं है। ऐसा उन्होंने पब्लिकली किया एक टूल की मदद से। और उन्होंने इसकी, अगर आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा है कि इस चीज के लिए उन्होंने किस तरह की टेक्निक का इस्तेमाल किया, तो फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूंगा उन्होंने इस तरह का काम करने के लिए सेशन जो कुकीज होती हैं उनका इस्तेमाल किया। जो सेशन था एक पर्टिकुलर, उस दौरान की जो कुकीज थी उन्हें कैप्चर कर लिया और उसकी मदद से टू स्टेप ऑथेंटिकेशन को ब्रेक कर दिया। सेशन कुकीज क्या होती हैं, कुकीज क्या होती हैं, हालांकि इसके ऊपर मैंने पहले ही कई वीडियो बना रखी हैं, या फिर लास्ट टाइम भी जो क्वेश्चंस का आंसर वाला वीडियो था उसमें भी मैंने आपको कुकीज और कुकीज स्टीलिंग के बारे में बताया, वीडियोस का भी लिंक दिया। तो अगर आपके माइंड में ऐसे क्वेश्चंस हैं कुकीज, कुकीज स्टीलिंग्स और सेशन कुकीज वगैरह क्या होती हैं, तो आप वो वीडियो देखिए, आपके डाउट थोड़ा क्लियर हो जाएंगे। लेकिन फ्रेंड्स, उन्होंने सेशन कुकीज की मदद से ही टू स्टेप ऑथेंटिकेशन को हैक किया और दूसरे कंप्यूटर में आसानी से वो जो प्रोसेस थी, लॉगिन प्रोसेस थी, उसे करके दिखाया। ऐसा करने के लिए उन्होंने एक टूल का इस्तेमाल किया। फ्रेंड्स, इस टूल को जो बनाने वाले थे उनका नाम है क्यूबा ग्रेस्की। क्यूबा ग्रेस्की ने ये टूल बनाया था और इस टूल का नाम है इविल जिनिक्स। तो फ्रेंड्स, अगर आपके हाथों में ऐसा माना जा रहा है, सिक्योरिटी रिसर्चर्स का ऐसा कहना है कि अगर हैकर्स के हाथ ये टूल लग जाता है, या हालांकि मार्केट में डेफिनेटली, जबकि क्यूबा जो ग्रेस्की है वो व्हाइट हैट हैकर्स हैं, हालांकि हैकर्स को अगर इस टूल के बारे में पता चल जाता है या इस टूल को वो एक्सेस कर पाते हैं तो टू स्टेप ऑथेंटिकेशन को हैक करना बहुत बड़ी बात नहीं रह जाएगी, क्योंकि आसानी से ये स्पेशली जो टूल है टू स्टेप ऑथेंटिकेशन या 2factor authentication के लिए ही बनाया गया है। दोबारा मैं इसका नाम रिपीट कर देता हूँ, इसका नाम है इविल जिनिक्स। इविल जिनिक्स, इसके बारे में आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी थोड़ी इन्फॉर्मेशन, तो आप वहां से इसके बारे में थोड़ा देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बताया टू स्टेप ऑथेंटिकेशन क्या है, इसे दुनिया के सबसे बड़े हैकर केविन मिटनिक ने किस तरह से कौन सी प्रोसेस के जरिए हैक किया, क्योंकि कुछ चीजें हम live नहीं दे सकते हैं। आप लोगों के क्वेश्चंस हैं कि मैं आपके लिए website बनाऊं, तो बिल्कुल बहुत जल्दी हम आप लोगों के लिए website डिजाइन कर रहे हैं, लेकिन थोड़ा तो आपको सब्र रखना पड़ेगा और वेट करना पड़ेगा। इन सब के अलावा फ्रेंड्स, अगर आपकी कोई भी क्वेश्चन है, अगर आप ये चाहते हैं कि टू स्टेप ऑथेंटिकेशन के लिए कितनी मैक्सिमम प्रोसेसेस का हम इस्तेमाल कर सकते हैं जिसकी मदद से टू स्टेप वेरिफिकेशन को हैक किया जा सके, तो फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं उसके ऊपर मैं एक वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपको बताऊंगा कि ऐसी कौन कौन से मेथड्स हैं, ऐसी कौन कौन सी टेक्निक्स हैं जिनका इस्तेमाल किया जाता है टू स्टेप ऑथेंटिकेशन या टू स्टेप वेरिफिकेशन को हटाने के लिए, लेकिन और उनसे हम बचे कैसे। सबसे बड़ी बात ये नहीं है hacking, I am not supporting hacking, मैं बिल्कुल हैकिंग के सपोर्ट में नहीं हूँ कि आप हैकिंग कीजिए, इलीगल वर्क कीजिए, किसी के आईडी पासवर्ड्स को ब्रेक कीजिए। मैं आपको बताऊंगा वो टेक्निक्स और उन टेक्निक्स से बचने का तरीका, यानी कि अगर वो टेक्निक्स को कोई कैसे इस्तेमाल करता है और उससे हम कैसे बच सकते हैं, ये मैं बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो और अब मैं आपको बताता हूँ कि इस हफ्ते के जो लकी विनर्स हैं उनके नाम क्या है। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं ऐसी इंफॉर्मेशन मिलती रहे तो देखते रहिए। तब तक पहले हम लकी विनर्स का नाम जानते हैं। ओके।